दोस्तों, आज आपके लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज तक आपने डेटा को कैसे मैच कराया vlookup फॉर्मूला यूज करके या इंडेक्स मैच या एक्स लुकअप यानी लुकअप फॉर्मूला यूज़ करके ही आपने डेटा को मैच कराया। लेकिन आज हम कुछ डिफरेंट करने वाले हैं जो कि उससे भी आसान होगा, आपको खुद समझ में आने वाला कि हाँ यार ये काफ़ी इजी मेथड है डेटा को मैच कराने के लिए। तो हमने two Sheets लिया डेटा को मैच कराने के लिए, आप तीन चार सीट्स भी है तो आप मैच करा सकते हैं। मल्टीपल फील्ड है यानी मल्टीपल कॉलम है तो भी उसका डेटा आप मैच करा सकते हैं। तो इसको हम देखो कैसे करेंगे। तो इसको आप देखो हम कैसे करने वाले, उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना, जिससे हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, क्योंकि आपको यहाँ सारी चीज़ें डेप्थ में सिखाई जाती हैं, राइट। तो आओ चलते हैं अपने वीडियो की ओर। तो जैसा आप देख रहे हैं यहाँ मेरे पास क्या है, सीरियल नंबर, एम्प्लॉय नेम है, प्रोडक्ट और सेल्स का अमाउंट है, राइट। शीट टू में चलते हैं, यहाँ भी आप देखेंगे, यहाँ भी मेरे पास देखो serial number, employee name, product, sales. लेकिन यहाँ पे शीट वन में अगर हम देखेंगे तो यहाँ मेरे पास डेटा देखो, डेटा कितना है हमारे पास 140 और अमाउंट कितना हो रहा है छब्बीस लाख छियालीस हज़ार एक सौ तेरह, राइट। ये अमाउंट हमारा। शीट टू में अगर हम देखें तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे मेरे पास कितना डेटा है, 137 डेटा है और छब्बीस लाख चौदह हज़ार छः सौ पच्चीस। यानी मुझे शीट टू के डेटा से, यानी इस शीट टू के डेटा से इस डेटा को मैच कराना है, या ये बोल सकते हैं शीट वन का डेटा मैच कराना है शीट टू के डेटा से, ठीक है। यानी 137 यहाँ भी आना चाहिए और ये अमाउंट जो छब्बीस चौदह छः सौ पच्चीस यहाँ भी आना चाहिए। देखो हम कैसे करेंगे, सिंपल एक हम शीट ले लेंगे, हमने एक न्यू शीट इंसर्ट कर ली, राइट। शीट वन के डेटा को पूरा का पूरा हम सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से यहाँ तक कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे जाके पेस्ट कर देंगे, राइट। और यहाँ पे मैं एक बस रिमार्क्स का कॉलम डालूंगा, रिमार्क्स, और इसका नाम दे दूंगा ए, राइट। ए नाम दे दिया, या शीट वन दे दूंगा, शीट वन। चलो इसका नाम मैंने शीट वन दे दिया, इसको कॉपी करके ये मैंने शीट वन इसका नाम दे दिया, राइट। अब ये शीट टू का डेटा भी कॉपी करूंगा क्योंकि शीट टू के डेटा से ही मैच कराना, इसको भी मैं कॉपी करूंगा, कॉपी, और यहाँ पे नीचे पे पेस्ट कर दूंगा। अब हेडर नहीं कॉपी करूंगा क्योंकि हेडर तो दोनों का सेम ही है, राइट। तो यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया। अब इसका नाम दे दूंगा शीट टू, ठीक है। यानी शीट टू के डेटा से ही मैच कराना है मुझे शीट वन के डेटा को। तो ये दोनों हमारा हो गया, सॉरी शीट टू को कॉपी किया, पेस्ट कर दिया शीट टू, ठीक है। अब यहाँ पे क्लिक करेंगे, इंसर्ट पे आएंगे, Pivot Table पे आएंगे, न्यू वर्कशीट लेंगे, ओके करेंगे। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे एम्प्लॉय नेम लेंगे, प्रोडक्ट नेम लेंगे, सेल्स को, प्रोडक्ट दोनों को वैल्यू, दोनों को रो सेक्शन में लेंगे, एम्प्लॉय नेम प्रोडक्ट को, सेल्स को वैल्यू सेक्शन में, या आप क्लिक करेंगे तो भी ऑटोमेटिक आ जाएगा क्योंकि वैल्यू है ये, राइट। और रिमार्क्स को ले लेंगे कॉलम में। अब क्या करेंगे, डिज़ाइन पे जाएंगे, रिपोर्ट लेआउट पे शो इन टेबुलर फॉर्म कर लेंगे और यहाँ से हम क्या करेंगे, सब टोटल को हटा देंगे, राइट। अब आप सब टोटल को हमने हटा दिया।
अब हम क्या करेंगे, इन दोनों को ऐसे सिलेक्शन करेंगे पूरा का पूरा, राइट। कंट्रोल जी प्रेस करेंगे, स्पेशल पे जाएंगे, रो डिफरेंसेस ये क्लिक करेंगे, ओके। अब जो जो रो डिफरेंस है, अमाउंट मैच नहीं कर रहा, वो देखो सीट वन एंड शीट टू, यानी शीट टू का अगर हम देखेंगे सीट टू के डेटा से ही मैच कराना था सीट वन को, तो सीट टू के डेटा का क्या अमाउंट है बीस हज़ार एक सौ पच्चीस, लेकिन यहाँ पे क्या है बारह हज़ार नौ सौ तिरालीस, तो यहाँ भी हमें सीट वन में बीस हज़ार एक सौ पच्चीस करना होगा, राइट। तो अभी आप देखो जैसे मैंने रो डिफरेंसेस किया वो वो वैल्यू सेलेक्ट हो गई है जो दोनों रो में मैच नहीं कर रही, इसमें और इसमें, क्योंकि हमने इन्हीं दोनों को सिलेक्शन किया था। ये देखो ये भी सेलेक्ट हो गई, ये भी सेलेक्ट हो गई, दिख रहा है। बस होम पे जाओ, इसको कलर से, कोई कलर से हाईलाइट कर दो, राइट, तो वो वैल्यू हाईलाइट हो गई। अब आपको क्या करना है, यानी देखो यहाँ पे क्या है शीट टू, तो शीट टू का डेटा ये मैच नहीं कर रहा, मतलब ये शीट टू हमारा डिफरेंस हुआ, तो ये यहाँ पे शीट वन में जाके यही अमाउंट फिल कर देंगे, राइट, पहला चीज़। दूसरा ये सत्रह पाँच सौ बत्तीस है शीट टू में, तो शीट वन में भी जाके कर देंगे, ठीक है। चलो अब यहाँ पे आप देख रहे हो शीट टू में हमारा कितना डेटा था, अगर हम देखें तो शीट टू में हमारे पास थर्टी सेवन डेटा था, राइट, ये थर्टी सेवन। तो यहाँ पे देखोगे तो थर्टी सेवन यानी ये वाला डेटा शीट वन में हमारे पास कितना डेटा था, आप देखो एक सौ चालीस, यहाँ पे एक सौ सैंतीस, राइट। तो तीन ऐसे रो यहाँ पे आ गए जो शीट टू में नहीं है, यानी ये ये नहीं है, और नीचे आएंगे देखो एक और ब्लैंक दिखेगा आपको जरूर, ये देखो ये तीन डेटा नहीं है, कहाँ पे नहीं है भैया, सीट वन में, शीट टू में नहीं है, that means कि शीट वन में एक्स्ट्रा है, तो जाके ये तीनों डेटा, ये सुसान मनाली को कॉपी करेंगे, शीट वन में जाएंगे, कंट्रोल एफ किया, यहाँ पे फाइंड, देखो यहाँ पे आ गया, इसको डिलीट कर दिया, ठीक है। देखो कितना इजी है, एक डिलीट हो गया हमारा। चलो अभी यहाँ पे क्या करेंगे, एक डिलीट हो गया ये, और उसके बाद हम इसको भी क्या करेंगे, ये को कॉपी करेंगे, शीट वन में आएंगे, इसको भी यहाँ से, यहाँ से ये आ गया, इसको भी डिलीट कर दिया, राइट। एक और फिर कौन सा है, ये है हमारा, इसको भी कॉपी किया, यहाँ से क्या किया, फाइंड किया, यहाँ पे आया, इसको भी डिलीट कर दिया, राइट। ये तीनों काम हो गया। अब अमाउंट को चेंज करना है, बीस एक सौ पच्चीस विष्णु मौटकन है, ये यहाँ भी बीस एक सौ पच्चीस करना है, तो यहाँ पे गए और यहाँ पे कर दिया हमने बीस एक सौ पच्चीस, राइट। उसके बाद हम क्या करें, उसके बाद हम इसका भी ज्ञानेंद्र का भी किया, सत्रह पाँच सौ बत्तीस है, तो यहाँ पे भी गए और यहाँ पे कर दिया सत्रह पाँच सौ बत्तीस, ठीक है। और एक दो होगा बस। उसके बाद ये है हमारा पुष्पल डाहाल तेईस एक सौ तीस, राइट। इसको भी यहाँ पे गए और यहाँ पे कर दिया तेईस एक सौ तीस, तेईस एक सौ तीस, राइट। और एक लास्ट और होगा ये, यानी बीस एक सौ पच्चीस करना है इसको, राइट। इसको गए और यहाँ पे कर दिया बीस एक सौ पच्चीस, बीस एक सौ पच्चीस, राइट।
अब हम अमाउंट नीचे देखेंगे, छब्बीस चौदह छः सौ पच्चीस, सीट टू पे देखेंगे छब्बीस चौदह छः सौ पच्चीस, एक सौ सैंतीस डेटा यहाँ भी हो गया क्योंकि मैंने सीट टू के डेटा से ही मैच कराना था सीट वन, यानी सीट टू का जो सेम चीज़ है सब कुछ सीट वन में होना चाहिए। तो यहाँ भी अभी 140 नहीं है, अभी मैं सीरियल नंबर को सही कर देता हूँ, मैं यहाँ पर डबल क्लिक करूँगा तो ये देखो एक सौ सैंतीस डेटा यहाँ भी आ गया, छब्बीस चौदह छः सौ पच्चीस, छब्बीस चौदह छः सौ पच्चीस, यानी पूरा का पूरा डेटा मेरा क्या हो गया, मैच कर गया ईजिली। तो कितना मज़ा आया इसको Pivot Table के थ्रू करने में। ये डेटा आपको समझ में आया कितना इजी था मेथड मैच कराने का। तो मल्टीपल कॉलम भी हैं या मल्टीपल सीट्स है, तो इसी तरह आप शीट वन, यहाँ शीट वन दिया था, सीट टू, सीट थ्री दे दोगे और इसी तरह मैच करा लोगे क्विकली, राइट। तो कितने भी कैसा कैसा भी कॉम्प्लिकेटेड डेटा हो ईजिली आप मैच करा सकते हैं इस मेथड का यूज़ करके। हाँ दोस्तों, अगर आप basic to advance Excel with array mastery सारा सीखना चाहते हैं, जहाँ सारी चीज़ें हमने डेप्थ में सिखाई है, कंपनी बेस्ड वर्क पे कोर्स डिजाइन है, कोर्स का एक्सेस लाइफ टाइम आपको दे रहे हैं, चैट सपोर्ट दे रहे हैं, कॉल सपोर्ट दे रहे हैं, जहां आपके डाउट इंस्टेंट क्लियर होंगे। साथ ही साथ आप अपने पर्सनल प्रॉब्लम जो एक्सेल पे आ रहे हैं उसको भी पूछ सकते हो, वहाँ पे हमारी टीम बैठी है आपके इंस्टेंट डाउट क्लियर करने के लिए। अगर लगा चैट के थ्रू डाउट क्लियर करना तो चैट के थ्रू करेंगे, कॉल के थ्रू लगा तो कॉल के थ्रू करेंगे, और एनीडेस्क के थ्रू लगा या गूगल मीट के थ्रू तो लाइव भी डाउट आके आपके क्लियर करेंगे। सारा कुछ इंस्टेंट है। अगर आप हमारा फीडबैक देखना चाहते हैं इंस्टाग्राम पेज पे विजिट करें, जहां बहुत सारे स्टूडेंट्स ने कोर्स का फीडबैक दिया, जो हम कहते हैं वो हम करते हैं, राइट। तो वहां जाइए, फीडबैक चेक करिए। Abhijeetji Technical 4M Instagram page है हमारा, और वहाँ भी फॉलो करिए, फीडबैक चेक करिए, उसके बाद कोर्स में एनरोल करिए, सारा कुछ एनालाइज करिए। और ये कोर्स में हमने अरे मास्टरी का कॉन्सेप्ट इंक्लूड किया, जिसके बारे में एक भी सिंगल वीडियो यूट्यूब पे नहीं है, ना कोई सिखा रहा। इसे सीखने के बाद आप एक्सेल में आप एक्सेल में मास्टर होने वाले हैं। अगर आपको बेसिक टू एडवांस क्लियर है तो इस अरे मास्टरी को जरूर, इस कोर्स को जरूर ले, क्योंकि बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में दे रहे हैं सिक्स डबल नाइन नाइन में। ये कोर्स आपके नॉलेज को नेक्स्ट लेवल तक लेके जाने वाले, ये हम गारंटी देते हैं। अभी आप Pivot Table आपको आता होगा, राइट, लेकिन आपको ये सारे ऑप्शन नहीं पता, ये सारे ऑप्शन के अंदर क्या है, ये ये सारे ऑप्शन क्या है, Pivot Table ऑप्शन के अंदर ये सारे ऑप्शन इसके बारे में नहीं पता आपको, राइट। फील्ड सेटिंग्स है, इसके बारे में सारा ऑप्शन आपको नहीं पता, Pivot Table एनालाइज है, सारे ऑप्शन नहीं पता, डिज़ाइन है, सारे ऑप्शन नहीं पता। अगर आपको ये सारे ऑप्शन पता होंगे तो आप Pivot Table के अंदर सारा कुछ अपना प्रॉब्लम फिक्स करने वाले हैं। आप लोग क्या करते हैं, कॉपी करते हैं डेटा को, फिर दूसरा जगह समराइज करने के बाद इस डेटा को दूसरे शीट पे ले जाके वहाँ अपने अकॉर्डिंग करते हैं, लेकिन सारा कुछ Pivot Table के अंदर हो जाने वाला है। और इसी तरह हमने सारे ऑप्शन, पेस्ट स्पेशल हो गया, डेटा वैलिडेशन हो गया, कंडीशनल फॉर्मेटिंग हो गई, हंड्रेड से भी ज़्यादा एडवांस एक्सेल फॉर्मूले सिखाए, मैक्रो सिखाए, सारी चीज़ें हमने डेप्थ में सिखाई हैं। तो कोर्स को जरूर परचेज कोर्स को जरूर परचेज करना, ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।